हेलो स्टुडेंट्स कंप्यूटर वीपी बोर्ड पेपर 2018 का सॉलूशन इस वीडियो में हम देखेंगे पहला कोश्चन में मल्टिपल चॉइस कोश्चन में जो आया था वो यह रहा निवने में से कौन सी इन्पुट डिवाइस नहीं है? पहला कोश्चन है निवने में से कौन सी इन्पुट डिवाइस नहीं है? कीबोर, प्रिंटर, मौस और जॉयस्टिक तो इसका सही आंसर है इसमें प्रिंटर जो के इन्पुट डिवाइस नहीं है 2nd कोश्चन है निवने में से कौन एक OS है? modem, inkjet, pen drive और dOS तो DOS इसका correct answer है Disk Operating System चलते हैं next question पर तीसरा question है निम्ने में से कौन hardware device नहीं है memory, cache, excel और processor में इसका सही answer है excel जो की hardware device नहीं है excel एक software है निम्ने में से कौन एकल input logic gate है NAND gate, AND gate, NOT gate और NOR gate इसका सही answer है NOT gate ऐसा gate जिसमें किवल एक input होता है और एक output होता है वो कहलाता है NOT gate चलते हैं next question पर फिफ्ट नम्मर का question इसी पर पहले में निम्ने में से कौन save operation का shortcut है Ctrl P, Ctrl S, Ctrl N और Ctrl F इसका सही answer है Ctrl S File को save करने का shortcut है Ctrl S File को print करने का shortcut है Ctrl P और new page नया page देने के लिए किसी फाइल में MS Word या Excel में उसके लिए shortcut Ctrl N और find करने के लिए उसका shortcut है Ctrl F यहाँ पर save के लिए पूछा था तो इसका सही answer है Ctrl S एक question और आता है कि file को open करने का shortcut क्या है तो control ओ हो जाएगा वहाँ पर second number की question पर चलते है निमनिखित का संचित वढ़ने कीजिए describe in brief the following एक नमर की एक question है first question है wireless communication अठाथ बेतार माध्यम दूसरा है WAN तीसरा है Windows OS तीसरा है bandwidth तोरी चौता है bandwidth और पांचवा है simplest communication इन सभी पांचों का answer यह रहा बेता अर्था wireless communication जिसमें data और सुचना एक इस सांच से दूसरे सांच तक बीना तारिक के दोरा इस्ताना अंतरत हो वो wireless medium कहलाते हैं जिसमें repeated satellite, bluetooth, ymax पगेरा आ गए फिर है WAN तो wide area network इसका पूरा नाम है और यह international यह national इस तर पर इससे इस्थापित किया जा सकता है सबसे पहला WAN network था अर्पानेट यह सबसे पहला network जिसका नाम था अर्पानेट फिर है bandwidth किसे कहते हैं तो आवरत्य की सीमा को bandwidth कहते हैं frequency की जो range होती है वो bandwidth कहलाती है bandwidth are three types, three particular QT bandwidth narrow band, vice band and wide band फिर था simplest communication इसमें डेटा का संचन हमेशा एक ही दिसा में होता है जैसे TV transmission computer का keyboard, mouse printer वगेरा यह सभी simplest communication की अंतरगत आता है थर्ड नंबर का question है explain the following निमन खित को समझाईए अब यहाँ से यह question दो दो नंबर क्या गया है तो थोड़ा इसमें और ज्याजा लिखना पड़ेगा अभी तक एक line में कम से कम 5 line या एक paragraph या देड या दो paragraph लगभग लिखना पड़ेगा आपको तो निमन खित को समझाना है सबसे पहला question है इसमें printers दूसरा है mouse HLL, VI text editor और logic gate यहाँ पर जो मैंने answer दिये हैं सभी के यहाँ मैंने sword दिये हैं आप इसमें और भी लिख सकते हैं तो output device अठाथ printer यह एक output device है जो computer पर से data को लेकर print निकालने का कार्य करता है यह hard copy रूप में data को प्रदरसित करता है printer दो परकार के होते हैं impact और non-impact impact printer जो ठोकर मारके अक्षरों की printing करता है वो impact में आता है और non-impact आता है जो कागज पर अक्षरों की छपाई इंग की बॉच्छार से अर्थाथ spray की रूप में करता है वो आता है non-impact printer दूसरा है mouse mouse एक input device है जो computer पर किसी object को select करने या icon को click करने के लिए प्रियोग किया जाता है इसके दोरा बड़ी ही आसाने से हम फाईलों को या computer को access कर सकते हैं और mouse को mouse pad पर रखकर चलाया जाता है Douglas Angel Word ने इससे develop किया था इसे बाद तीसरा है high level language HLL HLL का पूरा अराम होता है high level language ऐसी बाद जो user समझता है वो कहलाती है high level language अर्थात यहने user आसानी से समझ सकता है यह English बाद में लिखे गाई code होते हैं इसमें digit और symbol भी प्रियोग किया जाते हैं जैसे coble, basic यह सभी high level language की अंतरगत आती है चौता question है V.I.Test Editor V.I. का पूरा नाम है visual इसका पूरा नाम होता है visual editor इसे विक्सित करने कसरे बर्कीली कैलिफोर्निया युनिवस्टी के computer science department को जाता है Bill Joye ने इसे develop किया था यह एक अत्यांत उप्योगी और powerful text editor है इसमें command और program दोनों लिखे जाते हैं full screen में यह editor open होता है और अन एडिटर के पेच्छा यह काफी fast होता है और इसका advanced वर्जर है WIM एडिटर यहाँ पर WIM एडिटर का पूरा नाम है visual improve फिफ्थ नमर का question था logic gate तो logic gate एक electronic परिपत होता है electronic circuit होता है जो logical क्रियाओं को संपन करता है इसमें एक या एक से यादिक input variable हो सकते हैं तथा एक ही output variable होता है logic gate तिन परिकार के हैं basic जिसे gate कहते हैं and or और तीसरा है not gate चलते हैं अगले question पर fourth नमर का question यह रहा write about the following निल्खित के बारे में समझाईए यह बताईए दो दो नमर का यह question है सबसे पहला है इसमें random files, library function, dmp, stacks और directory यह रहे इन सभी के answer random files जिसमें data को किसी भी करम में लिखावा record किया जा सकता है और उसे किसी भी करम में देखा पढ़ावा सुना जा सकता है random files के रूप में data इस्टोर करने के लिए मुख्यूरूप से hardest cd, dvd, pendrive के प्रियोग किया जाता है दूसरा question था library function तो library function को built-in function या predefined function के नाम से भी जानते हैं और ऐसे function जो cvasa के compiler के साथ पहले से मिलते हैं वो library function कहलाते हैं या इन function को प्रियोग में प्रियोग करने से पहले इनकी header file attach कि जोड़ी जाती है यह function इस परकार है printf scanf gets strcpy या त्यादी यह सभी library function है फिर है dmp का पूरा नाम dmp को एक question था dmp का पूरा नाम होता है dot matrix printer अर्था ऐसा printer जो अक्षरों को छुड़ी छुड़ी dot से में रिकर के बनाता है वो कहलाता है dot matrix printer यह impact printer का एक प्रिकार है इसका पर रेलवे department में किया जाता है stack अगला question है stack stack एक linear data structure है एक data list है एक प्रिकार की जिसमें stack में था यह leafo method पर कारे करता है अता है इसमें जो data last में input होता है वह सबसे पहले delete हो जाता है stack एक ऐसा register है जिसमें जो भी data सबसे last में input होगा सबसे उपर वालर सबसे last पे आया तो वही data सबसे पहले delete होगा तो यह leafo method पर काम करेगा अता last in और first out जो last में गया वही पहले delete होगा ऐसा register है यह stack फिर directory directory में file store होती है और file में हमारा data Linux में जब भी कोई user एक file बनाता है तो Linux उसकी directory file बना देता है वैसे directory यह परकार का container होती है जो file को store करने का काम करती है कई परकार की अलग-अलग file है जैसे image, audio, video इत्यादी सही file को directory भी store करके हम रख सकते है fifth number का question है answer all the parts जिसमें से पहला question है character representation क्या होता है second question है Linux और Windows की तुलना कीजिए third है भिन्न परकार के networks को समझाईए different types of networks तीनों के answer ही रहे अफ्चह प्रस्तुती करण character representation ये दो परकार के है ASCII और FCD code किवल इन्हीं दोनों की बारे में लिखना है BCD code character representation के अंतरगत नहीं आता है BCD or not character representation code वो किवल number के लिए और decimal number के लिए तो ASCII और FCD code दोनों की बारे में लिख देना है ASCII code की दोनों परकार ASCII 7 और ASCII 8 और ABCD code की दोनों ABCD code का यह एक ही है यही जो 8 bit वाला code होता है फिर दूसरा question था Linux और Windows में अंतर यहां मैंने sort में लिखे हैं आप इसे brief में लिख सकते हैं जैसे पहला अंतर है कि Linux एक free operating system है जबकि Windows free operating system नहीं है दूसरा है Linux open source OS है और Windows open source operating system नहीं है तीसरा अंतर है कि Linux एक case sensitive OS है और Windows case sensitive नहीं है चौता है Linux को use करना कठिन है और Windows को प्रयोग करना अत्यानत असान है और पांचवा difference है यह hacking के लिए use किया जाता है और Windows का प्रयोग hacking के यह नहीं किया जाता है थर्ड नमर का question था explain different types of networks land, man, when को यहाँ पर समझा देना है आपको आप इसका figure भी बना सकते हैं चलते है next question पर six number का question इरा सभी खन्नों की उतर दीजे C भासा में भिन variables कौन-कौन से हैं दूसरा है strings क्या है इसके प्रकार लेखिए और तीसरा है programming भासाओं की generation क्या है समझाइए यह रहे इनके answer different types of variable local variable, global variable and automatic variable बता दें यह सभी question यह variable वाला question यह last वाला chapter function से related है अर्थाद UDA function हम लोगों ने प्रियोग किया होगा तो local variable ऐसे variable होते हैं जो main function के अंदर function की calling में प्रियोग होते हैं वो variable कराते हैं local variable और global variable ऐसे variable होते हैं जो function की परिवासा में परिवासित होते हैं use की जाते हैं वो कहलाते है global variable अर्थाद यह main function से बाहर प्रियोग की जाते हैं और automatic variable ऐसे variable होते हैं जिने जैसे हमने लिखा integer a और b यह साधान variable हैं इसी को अगर हम automatic keyword का प्रियोग कर दें तो यह भी by default automatic ही रहेगा पर automatic हम लिखते नहीं है पर by default है यह automatic तो automatic अर्थाद variable को डिकलर करने के लिए हम automatic keyword का प्रियोग करते हैं जैसे कि आपको इस्क्रीन पर दिख रही होगी और इसके प्रिकार लिख देने हैं जिसमें उनकी function की बारे में लिखना है चाहे तो आप इसमें सभी के प्रोगाम बना सकते हैं या फिर किसी एक का या किनी दो की प्रोगाम आप बना करके समझा सकते हैं तीसर कोशन है प्रोगामिंग भासाओं की जनरेशन को संधाना है तो प्रतम पीड़ी में आई निमनिस्तरी भासा दूसरी पीड़ी में आई असमिली भासा तीसरी पीड़ी में आई हाई लेबल लैंवेज अर्था उच्छे इस्तरी भासा और चौधी पीड़ी पर आई 4GL जिसमें आया आगई आपकी जावा, jtml, जी सभी चलते हैं नेक्श्ट कोशन पर 7 नमर को कोशन रहें सेवंद नमर पर सी भासा एक मिडिल लेवल भासा है उदारम दोरा समझाईए तो इसमें आपको सी भासा की बारम हम लिग देना है कि C भासा ना तो low-level language की स्रेड़ी में आती ना ही high-level language की स्रेड़ी में इसलिए इसे middle-level language के नाम से जाना जाता है आप इसके बारे में इसकी विसेशता है इसका विकास कब हुआ ये सब और एक साधाना सा छोटा सा प्रोग्राम या इसकी सरचना बना सकते है या अत्वा में कोश्चन को सौल कर सकते है C भासा के संदर्म में निम्न को समझाईए तो data types और logical operator तो data types क्या होते हैं इसकी परिवासा इसके सब्दों में चीपी है data के प्रिकार को जो निश्चत करता है वो data type क्या लाता है पांच प्रिकार की होते हैं wide, care, int, floor, double memory में कितने बाइट इस्थान गेटता है वो लिद देने और कौन कौन सी संक्या है या कैसे कैसे संक्या है कहां से कहां तक इस्टोर होती है yes calculation कर सकता है एक इस्टिंग में कितने सब्द हैं ग्याद करें और बताए कि कि सब्द में सबसे अधिक अक्षर है या searching क्या है sorting क्या होता है इसी वहांसा में इसकी उपलब तकनीक को समझाईए तो आप या तो program बना सकते हैं या फिर searching sorting वाला question का answer दे सकते हैं तो searching के दोनों प्रकार binary और linear search और sorting के तीनों प्रकार selection, bubble और insertion तीनों को आप समझा सकते हैं उदारन साइद और यह जो 8 नमबर का program है वो मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ program है यहाँ पर हमने variable लिया है name नम का जो 50 अक्षरों को इश्रो करके रशता है और i लिया है यहाँ पर हमने अक्षरों के लिए अर्थाद count करने के लिए और j लिया है space को count करने के लिए i सब्द हैं और j space है printf enter name यह message output की screen पर लिक करके आएगा यह देखिए यहाँ पर इससे बाद gets name अर्थाद input करने का जो की unformatted input function है नाम को हमने क्या कर दिया है input कर दिया अब क्या करना है अब हमने एक condition चेकी while name i not equal slash 0 अर्थाद i में दिया गया name variable में दिया गया है नाम अगर 0 के बराबर नहीं है अर्थाद कोई अक्षर अगर नहीं है conditions क्या हो जाएगी false हो जाएगी कोई अक्षर नहीं है तो false हो गई फिर आगे की condition चालू nicht होंगी condition क्या कर सही कह रही है कि दिया गया name में कोई भी अक्षर जो दिया गया है वो slash 0 के वराबर नहीं है प perspectives विल्फजा कोई अक्षर होंगे बिलैंक नहीं है और slash zero कप रहना किया आता है chỉ्टिंग की समापती पर तो यशा नहीं कि राम कुमार सिंगह में कोई string है ही نہیں अक्ष़ोर से मिलาร करकि हैं तो राम कुमार सिंगह सभी अक्षर ही तो हैं तो सब्दका निर्मान कर रहे हैं slash 0 तो नहीं है slash 0 सबसे last पर है तो condition क्या हो जाएगी पिर क्या जाएगा अगले line पर जाएगा if में चेक करेगा name i is equal to is equal to gap जहां पर भी इसे gap मिलता है और यहां पर चिन ने प्रियोग किया है logical end operator जो की दोनों condition का सही होना इसमें जरूरी है logical end operator कहरा है पहला कहरा है name i is equal to is equal to gap gap दे रहा है कहीं भी और i में एक अंकी व्रद्धी कर दे i में एक अंकी व्रद्धी कर दे तो जो भी आए अक्षर वो नहीं है बराबर gap के जैसे राम या आई की location gap के यह आई और दूसरी condition कहरा है name i plus one i के मान में एक अंकी व्रद्धी हो गई तो क्या आगया यह कुमार वाला अक्षर आगया के तो यह क्या है not equal gap यह gap तो है नहीं यह gap नहीं है i का मान जो है यह gap अब क्या करे अगर यह condition true होती तो j के मान में एक अंकी व्रद्धी करते है j का मान क्या था एक दिया था अभी क्या हो जाएगा दो हो जाएगा क्या हो गया दो हो गया अर्थाती है पहला word अब दूसरे word पर जा रहा है उसकी process यहाँ पर हो रही थी यहाँ पर क्या हो रही थी उसकी process हो रही थी तो j command में एक अंक्री व्रद्य हो गई j command क्या हो गया दो हो गया फिर i command increment होगा अगले उसमें जाएगा सब्द में फिर यह चेक करेगा कि क्या slash 0 के बराबर तो नहीं है अगर यह condition true होती है तब ही अगले वाली if condition पर जाएगा और फिर से y process gap को test करेगा gap की बाद एक अंक्री में increment करेगा s जहां पर चला जाएगा वो gap नहीं है दोनों condition true हो जाएगी j command j command में increment हो जाएगा 2 से हो जाएगा 3 फिर से बाद i command में एक अंक्री व्रद्य हो जाएगी अब यह चेक करेगा condition जो की सही जो की गलत हो जाएगी की वाई नेम i not equal slash 0 जो की क्या हो जाएगी गलत हो जाएगी slash 0 है वहाँ पर फिर आगे की यह इफ वाली condition follow अब नहीं होगी तो को मिला के j command कितना हो गया 3 पिरन टैप number of words is number of words is j j की वरू यहाँ पर दिखा देगा तो यह था किसी भी string को input करके उसे उसमें कितने वर्ट हैं यह जानने का program thank you